हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं delivery challan बनाना। तो delivery challan क्या होता है, इसे delivery challan और चालान भी कहा जाता है। तो ये कब बनाया जाता है तो इसको समझते हैं। delivery challan, देखिए यहाँ पर एक मैंने रिपोर्ट निकाली हुई है। तो जैसे लिखा हुआ है, ये सबसे ऊपर लिखा है सेल्स बिल्स पेंडिंग, ठीक है ना। मतलब इकसठ हजार छह सौ रुपये का जो है सेल्स बिल्स जो है बनने वाला है, बिल नहीं बना हुआ है, पर क्या है goods delivered but bills bills not made, मतलब जो है सामान जो है डिलीवर हो चुका है, मतलब सामान हम दे चुके हैं कस्टमर को, पर जो है बिल नहीं बना है। तो ऐसा केस कब होता है, ये तब होता है जैसे मान लीजिए आप एक होलसेलर हैं और आपके आस पड़ोस और भी बहुत सारी दुकानें हैं, वो भी उसी चीज़ को बेचते हैं। जैसे कि रमेश ट्रेडिंग कंपनी एक मोबाइल होलसेलर है और ये मेन बाजार में है, और, और क्या है साथ में और भी बहुत सारी दुकानें हैं जो वो भी मोबाइल बेचते हैं। तो वो क्या करते हैं, जब भी उनके पास कोई कस्टमर आता है, कोई मोबाइल का मॉडल पूछते हैं, उनके पास होता नहीं है, वो भाग के साथ मतलब रमेश ट्रेडिंग कंपनी में या साथ में जो होलसेलर है उसके पास जाते हैं और वो जल्दी से जल्दी वो मोबाइल लेके वापस आ जाते हैं। तो उस टाइम में क्या होता है कि उन दुकानदार जो है वो मतलब बार-बार बिल नहीं बना सकता, तो इनके आपस में सेटिंग हो जाती है कि जो है शाम को बिल एक ही बिल बना देंगे, चाहे आप दिन में दस चीज़ लेके जाओ, चाहे पंद्रह चीज़ लेके जाओ, चाहे जितना भी हो, तो उसकी बिल की जगह पे क्या बनाया जाता है, delivery challan बनाया जाता है। तो delivery challan के साथ जो है माल को मतलब उसको दे दिया जाता है कि तू ले जा, बिल इसका शाम को बना लेंगे। और इसके अलावा क्या होता है, कुछ कंपनीज में पंद्रह पंद्रह दिन में भी बिल बनते हैं कि मतलब पंद्रह दिन तक जो माल है वो delivery challan के साथ आता रहेगा। तो पंद्रह दिन के बाद सोलहवां दिन जो दिन है उस दिन पन, पूरे पंद्रह दिन के जो है टोटल का एक बिल बनाया जाता है। तो इससे क्या होता है, इससे क्या अकाउंट्स में एंट्रियां जो सेल इनवॉइस की एंट्री है वो कम हो जाती है एंट्रियां, ठीक है ना। कहाँ मतलब कितने सारे बिल एंटर करने पड़ने थे, तो अगर पंद्रह दिन में एक बिल बन गया तो एक ही बिल एंटर कर, करना पड़ेगा। अगर सेल इनवॉइस एक बना तो पंद्रह दिन के सामान का। तो इसलिए जो है ये delivery challan का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो कुछ के ऐसा भी होता है जैसे कुछ मैनुअल भी काम चलता है, तो क्या होता है वो delivery challan एक मैनुअल प्रिंट आउट वो मतलब मैनुअल बुक रख लेते हैं दुकानदार। तो जब भी कोई कस्टमर आता है उसको वो delivery challan के साथ वो माल गुड्स है उसको दे देते हैं। तो बाद में क्या करते हैं, बाद में वो सारा हिसाब किताब लगा लेते हैं एक पेज के ऊपर कि कितना कितने का सामान लेके गया वो, मतलब पंद्रह दिन में चाहे दस दिन में वो बिजनेस के ऊपर डिपेंड है, कस्टमर और सप्लायर उनमें क्या मतलब शर्त रखी है कि हम इतने दिन में बिल बनाएंगे, उस हिसाब से वो फिर उस दिन को वो बिल बना लेते हैं। टोटल की दस delivery challan थे, जैसे कि दस delivery challan थे तो दस delivery challan का इतना बिल बना है तो बिल बन जाता है। तो ठीक है, चलिए अब इसको करते हैं कैसे करना है हमने, क्या प्रोसेस है टैली में। तो जैसे ये यहाँ आप देख सकते हैं ये सारी रिपोर्टिंग है कि बारह पीस जो है माल डिलीवर हो चुका है और पेंडिंग जो है बारह पीस का ही बिल बनने वाला है। तो इसको पहले हम डिलीट कर लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि मैं आपको शुरू से बताऊं बताऊंगा कैसे करना है। इसमें गए और इसको ऑल्ट डी के साथ डिलीट कर दिया एक, और ये दूसरा है इसको भी ऑल्ट डी के साथ डिलीट कर दिया, और ये तीसरा वाला है इसको भी डिलीट कर दिया। अब यहाँ पर कुछ भी पेंडिंग नहीं शो कर रहा है, स्केप करूंगा। तो जैसे कि इन्वेंट्री वाउचर्स में आना है गेटवे ऑफ टैली से, यहाँ पर आप देखिए delivery Note, ये यहाँ पर delivery Note है और यहाँ पर भी इसका जो है delivery Note दिखा रहा है। इस पर क्लिक करेंगे delivery Note जो है आपका सामने ओपन हो जाएगा। पर हो सकता है आपका मतलब delivery Note ना ओपन हो, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वापस गेटवे ऑफ टैली पे आ गया हूं मैं, फीचर्स में जाइए, इन्वेंट्री फीचर्स में जाइए और यहाँ पर देखिए अदर फीचर्स में जाके use tracking number enable delivery and receipt notes, इसको यस कर दीजिए। एंटर करते हुए इसको कर दीजिए सेव। ठीक है, जब ये आप सेव कर लेंगे तो आपका जो इन्वेंट्री वाउचर्स में ये delivery Note आना शुरू हो जाएगा। जैसे ये रिसिप्ट नोट में किया तो ये रिसिप्ट नोट आ गया, तो delivery Note पे किया तो ये delivery Note, ये डिलीवरी जो है delivery challan है। तो आप माल को या तो बिल का बिल बना के सेल इनवॉइस बना के माल दे सकते हैं कस्टमर को, या तो आप delivery challan बना के भी कस्टमर को माल दे सकते हैं। पर delivery challan का बाद में बिल जो बनना वो बनना ही बनना है, मतलब ये नहीं कि delivery challan पे माल दे दिया तो बिल बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो delivery challan का है जो है अकाउंट्स में इसका इफेक्ट नहीं पड़ता है, जो सेल इनवॉइस का है उसका ही इफेक्ट पड़ता है। ठीक है ना, तो delivery Note ओपन कर लिया, फिर F2 करके डेट सेलेक्ट कर लीजिए कितनी तारीख को माल हमने डिलीवर करना है। तो इसके बाद कस्टमर सेलेक्ट करना है सुमन मोबाइल, और यहाँ पर ऑर्डर नंबर देना है हमने, और ये delivery Note यहाँ पर एक दिखा रहा है, और यहाँ ऑर्डर नंबर दे देते हैं, एक न्यू कर देते हैं एक सौ एक। ठीक है, एंड ऑफ लिस्ट।
कैसे मतलब लिख एंटर करते हुए आगे बढ़िए। अब यहाँ पर आइटम पे सैमसंग मोबाइल, और यहाँ पर देखिए लिस्ट ऑफ ट्रैकिंग नंबर है, ट्रैकिंग नंबर अब पूछ रहा है कि कौन सा यूज करना है, तो जो एक नंबर है टैली का जो है ऑटोमेटिक नंबर आ गया है, तो इसको मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आप चाहे तो न्यू कर सकते हैं या नोट एप्लीकेबल, तो मैं तो कहता हूँ यही डिफ़ॉल्ट ही रहने देते हैं एक नंबर, इससे थोड़ा आसान हो जाएगा। और उसके बाद लिस्ट ऑफ ऑर्डर में नोट एप्लीकेबल कर देते हैं, और ये हो गया, ट्रैकिंग नंबर भी आ गया है एक नंबर, इसको एंटर। यहाँ पर अब क्वांटिटी भरना है, तो तीन मोबाइल डिलीवर करने हैं। एंड ऑफ लिस्ट सेल, यहाँ पर C G S T S G S T, चाहे तो आप टैक्स लगा सकते हैं, अगर ना चाहे तो ना भी लगा सकते हैं। तो मैंने टैक्स लगा दिया, इस प्रकार इसको सेव कर लीजिए। अब फिर सेम डेट को एक और डालेंगे, सुमन मोबाइल न्यू नंबर दो कर देते हैं, नो, यहाँ पर फिर एंटर करते हुए आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर फिर सैमसंग मोबाइल है, दो नंबर आपने आ गया ट्रैकिंग में, और यहाँ पर नोट एप्लीकेबल यहाँ पर कर देते पाँच, ठीक है। C G S T S G S T save कर लिया। अब एक दो अप्रैल में करते हैं सुमन मोबाइल, यहाँ पर न्यू नंबर तीन कर देते हैं, और यहाँ पर करते हैं एलजी का मोबाइल, नोट एप्लीकेबल कितने, ये भी ये कर देते छः। चलो ये हमने डिलीवर कर दिया है। जैसे प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं आप इसका, मैं दोबारा बता देता हूँ। अकाउंटिंग वाउचर, यहाँ पर पेज अप किया तो पेज अप करने पे ये आ गया, इसको ऑल्ट पी करेंगे एंटर, और इसको ऑल्ट जेड कर दीजिए, तो यहाँ पर ये देखिए इसका प्रिंट आउट आप निकाल सकते हैं। और रिसीविंग वगैरह अगर लेनी हो तो उस हिसाब से अपने ज़रूरत के हिसाब से प्रिंट निकालिए, कितनी कॉपी है, एक कॉपी वो ले लेगा, एक कॉपी ट्रांसपोर्ट वाला ले लेगा, ठीक है ना, अगर ट्रांसपोर्ट के थ्रू भेज रहे, और एक कॉपी आप अपनी फाइल में लगाने के लिए निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर पास वाला है तो दो कॉपियाँ निकाल लीजिए, एक अपनी फाइल में लगा लीजिए, उससे रिसीविंग लेके उसका साइन करवा के एक उसको दे दीजिए उसकी कॉपी, तो वो आपके ऊपर है कि आप कितना चाहिए, ठीक है ना, प्रिंट निकाल सकते हैं। ये हो गया। अब देखिए गेटवे ऑफ टैली से हम जाएंगे डिस्प्ले में, फिर जाएंगे स्टेटमेंट्स ऑफ इन्वेंट्री में और यहाँ पे सेल बिल पेंडिंग में जाएंगे। तो ये देखिए वो आ गया ना, goods delivered but not bills not made, मतलब चौदह मोबाइल जो है हमने डिलीवर कर दिए पर बिल नहीं बना है। तो इससे जो है हमें पता लग जाएगा कि किसी का बिल बनाने वाला तो नहीं है, तो आप वहाँ से लिस्ट से देख के वो बिल बना सकते हैं। तो हमें पता लग गया बिल बनने वाला है, तो बिल बनाते हैं। फिर गेटवे ऑफ tally se अकाउंटिंग वाउचर में आ गए, तो यहाँ पर आपने जो है यहाँ से सेल्स सेलेक्ट कर लेना है और F2 करके एक पाँच डेट कर लेते हैं और सुमन मोबाइल का बिल बनाएंगे। तो क्या करेंगे, दो चलान का बिल बना देंगे आज। जैसे ये देखिए लिस्ट ऑफ ट्रैकिंग नंबर, यहाँ से आपने सेलेक्ट कर लेना है। सबसे पहले एक नंबर, फिर दो नंबर, एंड ऑफ लिस्ट, ठीक है। दो जो delivery Note है उसके अगेंस्ट हम बिल बना रहे हैं, तो ये आपने भी इसने उठा लिया। क्वांटिटी अगर आप चेंज करना चाहते थे वो कर सकते हैं, तो मैं नहीं कर रहा हूँ। तो ये देखिए दो नंबर भी उसने उठा लिया। तो ये देखिए अपने आप टैक्स भी लग गया है और ऐसे सेव कर लीजिए इसको। पेज अप करेंगे, alt P enter, alt Z करेंगे, तो ये देखिए यहाँ पर देखिए delivery Note एक और दो, उसके अगेंस्ट जो है ये बिल बनाया हमने, ये बिल बन गया। इसका प्रिंट आउट वगैरह आप निकाल सकते हैं। तो ये हो गया। और मान लीजिए हमें अब पता नहीं है कि किसका बिल बनने वाला है और किसका नहीं बनने वाला है, तो हर चीज़ तो हमें याद रह नहीं सकता था, इसलिए हम क्या करेंगे, रिपोर्टिंग में देखेंगे कि और तो नहीं कोई बिल बुल बनाने वाला। तो फिर डिस्प्ले में जाएंगे, statements of inventory, sale bills pending. तो यहाँ पर देख सकते हैं छः मोबाइल हैं, उसका जो बिल है बनने वाला है। तो आप फिर इसका भी बिल बना बना देंगे तो ये जो है यहाँ से ख़त्म हो जाएगा, यहाँ पर कुछ भी नहीं दिखेगा। तो यहाँ पर तो हमने सिर्फ सुमन मोबाइल कंपनी का ही एक उदाहरण लिया है। तो जब हम असली में काम करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे कस्टमर हो सकते हैं, तो वो सभी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। और आप देख देख के जो है मतलब जो delivery Note ये नंबर आता है उसको देख देख के आप बिल बना सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।